Titan नाम की पनडुब्बी सैलानियों को समंदर में 111 साल पहले समा चुके टाइटैनिक जहाज को दिखाने ले गई थी। टाइटैनिक की तरह टाइटन भी डूब गई। आपको बताएं कि रविवार को ये पनडुब्बी कनाडा के न्यूफाउंडलैंड से अटलांटिक महासागर में समा चुके टाइटैनिक के पास जाने का सफर शुरू हुआ था, लेकिन सफर के करीब पौने दो घंटे बाद ही टाइटन से संपर्क टूट गया। उत्तरी अटलांटिक में लापता पनडुब्बी टाइटन में सवार पांचों लोगों की मौत की पुष्टि कर दी गई है। इस पनडुब्बी में पांच लोग सवार होकर टाइटन का मलबा देखने के लिए गए थे। हादसे के बाद इस घटना को टाइटैनिक पार्ट दो कहा जा रहा है। उत्तरी अटलांटिक में लापता पनडुब्बी टाइटन को लेकर सारी उम्मीदें अब खत्म हो गई हैं। तलाशी के दौरान पनडुब्बी का मलबा मिला है। यूएस कोस्ट गार्ड और टाइटन को ऑपरेट करने वाली कंपनी ओशनगेट ने इस पनडुब्बी में सवार पांचों लोगों की मौत की पुष्टि कर दी है। हालांकि मौत की वजह अभी स्पष्ट नहीं है। यूएस कोस्ट गार्ड के रियर एडमिरल जॉन माउगर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये स्पष्ट किया है कि जब टाइटन सबमर्सिबल को लेकर तलाशी अभियान चलाया जा रहा था, तब हमारे पास पूरे पानी में सुनने के उपकरण थे, लेकिन उपकरण में धमाकों की आवाज़ नहीं सुनाई दी। ऐसे में माना जा रहा है कि पनडुब्बी इम्प्लोजन का शिकार हुई है। इस हादसे ने एक बार फिर से लोगों के जेहन में टाइटैनिक ट्रेजेडी को ताज़ा कर दिया है। ऐसे में टाइटन हादसे को Titanic part minus two Titanic part two का नाम दिया जा रहा है। आइए आपको बताते हैं आखिर क्या है ये पूरा मामला। जानिए क्या है पूरा मामला। टाइटन पनडुब्बी टाइटैनिक जहाज का मलबा दिखाने के लिए अटलांटिक महासागर में रविवार 18 जून को सुबह आठ घंटे की यात्रा पर रवाना हुई थी। इस पनडुब्बी में पांच यात्री सवार थे, लेकिन 18 जून को डुबकी लगाने के करीब दो घंटे बाद ही इस पनडुब्बी से संपर्क टूट गया। इसके बाद यूएस कोस्ट गार्ड को अलर्ट किया गया और सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया। उसके बाद कोस्ट गार्ड ने सर्च ऑपरेशन शुरू किया। 22 जून की दोपहर एक रॉव को पनडुब्बी के मलबे का कुछ हिस्सा मिला। पहले इस मलबे को लेकर ये आशंका जताई जा रही थी कि ये टाइटन का मलबा हो सकता है, लेकिन बाद में यूएस कोस्ट गार्ड और ओशनगेट ने ये स्पष्ट कर दिया कि ये टाइटन का ही मलबा है। अट्ठावन वर्षीय ब्रिटिश उद्योगपति हामिश हार्डिंग प्राइवेट जेट बेचने वाली कंपनी एक्शन एविएशन के मुखिया थे। Antarctic luxury tourist company White Desert के साथ भी काम किया। इस कंपनी ने अंटार्कटिका के लिए पहली जेट सर्विस शुरू की थी। साल 2022 में उन्होंने ब्लू ओरिजिन फ्लाइट में एक अंतरिक्ष पर्यटक के रूप में ध्यान आकर्षित किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार हार्डिंग के नाम उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों के माध्यम से पृथ्वी का चक्कर लगाने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है। हार्डिंग ने नामीबिया से चीतों को लाने में भारत सरकार की मदद की थी। वो साउथ पोल की कई यात्राएं कर चुके हैं। शहजादा दाऊद और सुलेमान दाऊद। इस पनडुब्बी में शहजादा दाऊद और सुलेमान दाऊद भी सवार थे। ये बाप बेटे पाकिस्तानी मूल के थे। अड़तालीस वर्षीय Shahzada Dawood chemical to energy company Engro corporation के वाइस प्रेसिडेंट थे। शहजादा दाऊद वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी के शौकीन थे। उनके बेटे सुलेमान दाऊद फिलहाल यूनिवर्सिटी के छात्र थे और अपने पिता के साथ टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए गए थे।
स्टॉकटन रश। टाइटन को ऑपरेट करने वाली कंपनी ओशनगेट के फाउंडर और सीईओ थे स्टॉकटन रश। वे दुनिया के सबसे युवा जेट पायलट थे। 1981 में जेट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से 19 की उम्र में उन्होंने लाइसेंस लिया था। स्टॉकटन रश पनडुब्बी के पायलट भी थे। Paul Henri Nargeolet. Paul Henri Nargeolet फ्रांसीसी नौसेना में पूर्व कमांडर रहे हैं। उन्नीस सौ सतासी में पहली बार टाइटैनिक का मलबा देखने समंदर में उतरे थे। उनको मिस्टर टाइटैनिक भी कहा जाता था। टाइटन पनडुब्बी के बारे में जानिए। टाइटन कार्बन फाइबर से तैयार एक पनडुब्बी थी, जिसका आकार एक छोटी कार जितना था। इसमें पायलट समेत पांच लोगों को एक साथ ले जाने की क्षमता थी। टाइटन में एक बार में छियानवे घंटों तक चलने लायक ऑक्सीजन भरा जा सकता था। टाइटैनिक तक पहुंचकर वापस बाहर आने में इसे करीब आठ घंटे का समय लगता था। क्या था टाइटैनिक हादसा? टाइटैनिक अपने समय का सबसे विशाल और आलीशान जहाज था। ये जहाज 10 अप्रैल 1912 को अपनी पहली यात्रा पर ब्रिटेन के साउथहैम्पटन बंदरगाह से न्यूयॉर्क के लिए निकला था, लेकिन वो 14 अप्रैल 1912 को उत्तर अटलांटिक महासागर में एक हिमखंड से टकराकर दो टुकड़ों में टूट गया था और इसका मलबा 3.8 किलोमीटर की गहराई में समा गया था। टाइटैनिक में 2200 से ज़्यादा लोग सवार थे, लेकिन हादसे में 1500 लोग मारे गए थे। इस घटना को सबसे बड़ी समुद्री घटनाओं में से एक माना जाता है। आज भी इस जहाज का मलबा समुद्र में पड़ा है।